तो आज ना मैंने सोचा थोड़ा सा पहले जैसा ब्लॉग बनाऊँ, तो शुरू हो गई मैं अपना किचन का काम <laughs> स्टार्ट करते हुए। और यहाँ पे मेरे पति लेके आए हैं मावा, और ये महाशय जी पता नहीं इसका क्या चलता रहता है, मेरे मेरे को समझ नहीं आता है। तो आज मैं ना गाजर का हलवा बनाने वाली हूँ, क्योंकि प्रियतम को पसंद है। पसंद है कि देखो हमें भी पसंद है तो प्रियतम को भी पसंद है। अब प्रियतम तो बोल नहीं सकता है, प्रियतम जो है मन में बोलता है, तो प्रियतम को भी अच्छा लगता है गाजर का हलवा खाना, तो उसके लिए भी मैं थोड़ा बहुत बना ले रही हूँ। और मैं ना जब भी काम करती हूँ ना तो मेरे साइड में फ़ोन में ना कीर्तन चलता रहता है, गाना चलता रहता है, तभी मैं अपना जो है ना एनर्जी ला पाती हूँ काम काज में। और और आया है पार्सल, तो मुझे ज़बरदस्ती काम काज से लेके आके बिठाया है सोफ़े पे और बोला है मेरा पार्सल फाड़ो। <laughs> तो मेरा शूज़ दिखाओ। तो मेरा मेरे को पसंद नहीं है, मैंने बॉयज़ वाला जो है ना वो मुझे पसंद नहीं आता है, मुझे समझ नहीं आता है बॉयज़ का जूता या फिर कुछ भी समझ नहीं आता है। तो फिर भी मैंने थोड़ा ब्लॉग बनाया, उन्होंने बोला बना दो। और यहाँ पे ये एक चप्पल मंगवाया उनके लिए कैंपस का, ये मुझे बहुत पसंद आया, ये बहुत प्रिटी है। लेकिन लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि ये वाइट है और वाइट मेरे पति के पास ज़्यादा दिन जमता नहीं है। तो मुझे तो बहुत प्यारा लगा, लेकिन मेरे पैर में ना बड़ा हो गया था, लेकिन मैं भी पहन लूँगी थोड़ा बहुत। और मैं थोड़ा बैठ गई क्योंकि वहाँ से मुझे खींच के लेके आए थे कि चलो चलो पार्सल आया है उसको ओपन करो। तो मुझे ही कुछ भी होता है ना तो मुझे ही ओपन करना पड़ता है और वीडियो बनाना पड़ता है, पता नहीं क्यों। <clears throat> और इधर माधव को पहनना था उसके पापा का जूता, तो पहना दिया था मैंने, फिर वो खोल दिया उसने। और यहाँ पे सुबह उठते ही मैंने वॉशिंग मशीन में कुछ कपड़े लगाए थे तो वो सारे धुल गए हैं, तो अभी मैंने इनको सुखाने के लिए रखा है। तो आज मुझे बहुत जल्दी जल्दी काम काज करना है क्योंकि ना यार थकान हो जाती है काम करते करते। और सबसे ज़्यादा ना ये कपड़े बहुत परेशान करते हैं रोज़। और ये गाजर का हलवा मैंने बना भी दिया था, तो मैंने सोचा थोड़ा सा खा लूँ, टेस्ट कर लूँ मैं, तो बहुत टेस्टी बना था, बहुत ही ज़्यादा। तो प्रियतम के लिए मैंने रख दिया है उठा के, तो प्रियतम अभी और मम्मी भी आई है, मम्मी को भी थोड़ा दिया और पापा के लिए भी मैंने पैक करके दिया। तो <clears throat> mummy अभी खा लेगी और पापा के लिए थोड़ा सा लेके जाएगी। और यहाँ थोड़ा सा गाजर का हलवा बचा है। और यहाँ पे मैंने दोपहर का लंच बनाया है। लंच में फूल गोभी आलू की सब्जी, भात एंड यहाँ पे सोयाबीन का सब्जी हो रहा है। तो मैं आपको दिखाती हूँ एक मिनट। तो ये देखो हमारी जो सब्ज़ी ऑलमोस्ट बन गई है। माधव का शू धो दिया था क्योंकि वो नाली में आज उतर गया था। बहुत गुस्सा आता है बच्चे जब ऐसी शैतानी करते हैं। तो <clears throat> इधर तो मैंने सारी साफ़ सफाई मैंने अपनी कर ली है और मैं थोड़ा जा रही हूँ पीछे के और। और यहाँ पे देखो साक्षी खेलती रहती है यहाँ पे, पता नहीं कौन सा, और मेरा नाइटी फाड़ के उन लोगों ने देखो अपना बेडशीट बनाया है। और पीछे आई हूँ थोड़ा देखने के लिए कि मेरे पति ने आ, पीछे करा क्या है। तो यहाँ पे थोड़ी बहुत साफ़ सफाई की है क्योंकि यहाँ पे उनको कुछ लगाना है, तो क्या लगाना है मुझे नहीं पता। तो मम्मी काफ़ी सारा बीज लेके आई है लगाने देने के लिए कि ये लगाना, तो फिर मेरे पति ने साफ़ सफाई किया, वही लगाएंगे शायद।